Welcome to Focus Power. आज की जो जॉब अपडेट है वो है यूके ट्रिपल एस सी की तरफ से है, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से परमानेंट जॉब की वैकेंसीज का नोटिफिकेशन निकाला गया है, जो कि ग्रुप सी लेवल की पोस्ट होने वाली है। तो कितनी पोस्ट इसमें निकाली गई है, क्या क्या क्राइटेरिया रहने वाला है, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, एग्जाम कब तक हो, होने की संभावना है और आपका क्या क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, सिलेबस क्या रहने वाला है, सबको डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले ऑनलाइन आवेदन आपका 18 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा। 16 जनवरी को ये नोटिफिकेशन आया है, 18 जनवरी को आपका आवेदन शुरू हो जाएगा। 7 फरवरी 2024 तक इसके आवेदन होने वाले हैं। और आवेदन में संशोधन करने की तिथि है 9 फरवरी 2024 से 11 फरवरी 2024 तक। और एग्ज़ाम की जो डेट है 25 फरवरी, ये आप देख पा रहे होंगे एक नेक्स्ट सेम डे मंथ में आपका वैकेंसीज का एग्ज़ाम भी होने वाला है। और इस डिपार्टमेंट के पास अभी कोई पेंडिंग एग्ज़ाम नहीं है, तो ये आपका जो एग्ज़ाम है मोस्ट प्रोबेबली आपका 25 तारीख को ही हो जाएगा। तो इसलिए आपको कम समय आपको इसमें मिलने वाला है। अब देखते हैं कौन से डिपार्टमेंट में कितनी पोस्ट पे वैकेंसीज निकाली गई है। सबसे पहले लोक निर्माण विभाग पीडब्ल्यूडी में वैकेंसीज निकाली गई है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है 88 पोस्ट है। बाकी आप देख सकते हैं आरक्षण किस कैटेगरी में आप बिलोंग करते हैं वो आप देख सकते हैं, S C, S T, O B C, E W S, general और बाकी ये जो क्षैतिज आरक्षण है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। टोटल जो पोस्ट है 88 पोस्ट पे निकाली गई है। सैलरी आपकी रहने वाली 25,500 से 81,100 तक सैलरी रहने वाली। लेवल 4 की पोस्ट है। एज लिमिट 18 से 42 साल तक ये जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए एज लिमिट रखी गई है। क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है, तो इंपॉर्टेंट सबसे यही है, अगर आपका उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद या फिर उत्तराखंड विद्यालयी शिक्षा परिषद से हाई स्कूल और इंटर की परीक्षा आपने पास करी है तो आप इसमें एलिजिबल हैं। और इसके साथ साथ आपको जो मेन क्वालिफिकेशन मांगा गया है आपका आईटीआई होना चाहिए, 2 वर्ष का आपका आईटीआई होना चाहिए, किसमें, सर्वेक्षण में और मानचित्र सिविल में। अगर आपकी आईटीआई है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। केवल यही 2 ट्रेड आप अप्लाई कर सकते हैं इसमें आईटीआई के। बाकी जो अलग से रिलैक्सेशन दिया जाता है, जैसे एनसीसी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं या फिर किसी ने स्नातक की डिग्री दी है तो उसको प्रीफरेंस दी जाएगी अगर सेम नंबर रहता है। लिखित परीक्षा का क्या है, 100 क्वेश्चन आने वाले हैं लिखित परीक्षा में। ऑब्जेक्टिव टाइप के 2 घंटे का आपका पेपर होने वाला है। सिलेबस आगे डिस्कस करेंगे। बाकी क्वालिफाइंग मार्क्स 45% है सामान्य के लिए, ओबीसी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए। बाकी एससी एसटी के लिए 35% क्वालिफाइंग मार्क्स रहने वाले हैं। ओएमआर बेस्ड पे भी हो सकता है, ओएमआर बेस्ड पे आपका एग्ज़ाम होने वाला है। इसके अलावा आयु आयु की जो गणना होगी 1 जुलाई 2023 को, तो ये जो 18 से 42 साल तक एज लिमिट है वो आपका काउंट कब होगा, 1 जुलाई 2023 में ये काउंट होने वाला है।
इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो डिस्कस करेंगे। बाकी एग्जामिनेशन फ़ीस कितनी रहने वाली है तो वो बता देते हैं आपको। एग्जामिनेशन फ़ीस जो S S C S T की है और जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट ओबीसी के लिए तीन सौ रुपये फ़ीस रहने वाली है, एस सी एस टी के लिए डेढ़ सौ रुपये फ़ीस रहने वाली है, दिव्यांग के लिए डेढ़ सौ फ़ीस है और जो अनाथ है उनके लिए कोई भी फ़ीस इसमें नहीं लगने वाली है। सिलेबस क्या रहने वाला है डिटेल डिटेल में आप सिलेबस भी देख सकते हैं। तो जो आपका आईटीआई की ट्रेड है उसी से रिलेटेड आपका इसमें सिलेबस रहने वाला है, कोई नॉन टैक्स सिलेबस नहीं आएगा। जिस भी इससे आपने आईटीआई करी है मानचित्रकार से, उसी से रिलेटेड आपका आने वाला है। ऑटो कैड वगैरह ये आप देख पा रहे हैं, unit one engineering drawing safety layout, तो ये सभी आपके आईटीआई के जो चैप्टर्स हैं उसी से उसी के बेस पे आपका आने वाला है। तो अलग अलग यूनिट में इन्होंने डिवाइड किया है, तो वो आप एक एक टॉपिक पढ़ के जा सकते हैं। सिलेबस आपका आराम से एक एक महीने में कवर हो जाएगा अगर आप रेगुलर पढ़ाई करेंगे तो। ग्यारह यूनिट में आप आपको सिलेबस इसका दिया गया है। Building material, stone, brick, lime, cement, timber, तो ये सब चीज़ जो भी आपका सिविल का होता है वो सब चीज़ इसमें नोटिफिकेशन में हर चीज़ मेंशन किया गया है। नोटिफिकेशन आपको मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा। अगर आपको फॉर्म भरना है तो पहले एक बार नोटिफिकेशन ज़रूर पढ़ें, उसके बाद ही फॉर्म को फिल करें। तो ये थी आज की अपडेट परमानेंट जॉब की वैकेंसी UKSSSC की तरफ से आईटीआई आईटीआई के कैंडिडेट के लिए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।